हेलो दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है उन सभी के लिए जिसका भी सपना हो यूरोप में जाकर के जॉब करने के लिए। जी हाँ, अगर आपका भी सपना हो यूरोप में जाकर के जॉब करने के लिए तो आज का इस वीडियो को आखिर तक जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि हर एक छः महीना में यूरोप का जो रूल्स एंड रेगुलेशन है दोस्तों उसको अपडेट किया जाता है, चेंज किया जाता है और कहीं ना कहीं आप लोगों को भी अपडेट रहना पड़ेगा। अगर आप लोग अपडेट नहीं रहेंगे तो कहीं ना कहीं आपका जो सपना है, आपका जो ख्वाहिश है कि आपको यूरोप में जाकर जॉब करना चाहिए, वो टूट सकता है, वो नाकाम हो सकता है। तो क्या करना है, चैनल पे बने रहना है। पहले बार आप तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को ऑन करके नोटिफिकेशन बटन को ऑन रखें, क्योंकि मैं इसी तरह का इंफॉर्मेटिव वीडियो जो हर एक यूरोपियन कंट्री या US, Canada, Australia, Gulf, Maldives, Singapore का वीडियोस लेकर के आते रहता हूं, ताकि आप लोग अपडेट्स रहें, जो प्रेजेंट सिचुएशन है उसके साथ आप अपडेट्स रहें। तो वीडियो में तक बने रहें। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर जरूर करें। आज मैंने क्यों कहा कि आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो मैंने क्यों कहा कि आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, वो इसलिए कि malta ने जो डिसीजन लिया कि हर एक व्यक्ति, हर एक जॉब सीकर जो malta जाना चाहता है हॉस्पिटैलिटी एंड टूरिज्म सेक्टर में काम करने के लिए, उनको स्किल पास का जो मेथड है, आप कहें बैरियर है, उसे तोड़कर जाना पड़ेगा दोस्तों, तब जाके आप वहां जॉब ले सकते हैं। और अभी जो स्किल पास है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने के साथ साथ लागू भी कर दिया गया है। पहले कहा जा रहा था कि जनवरी महीने में लागू होगा, लेकिन अब इसको इमीडिएटली लागू कर दिया गया है। वो इसलिए क्योंकि इंडिया से बहुत लोग malta जा रहे थे जो अनस्किल्ड थे, जिनको कुछ पता भी नहीं है, लेकिन कुछ भी करके वो malta पहुंच जा रहे थे। इससे वहां का जो टूरिज्म है, वहां का जो गेस्ट जो आते हैं, अगर प्रॉपर सर्विस नहीं मिला तो उसमें नाम खराब हो रहा था। तो गवर्नमेंट का कहना है कि हमें लोग तो चाहिए, हमें वर्कर्स तो चाहिए, लेकिन ऐसे वर्कर्स चाहिए जिसके पास हुनर हो, नॉलेज हो, उन्हीं को हम लेंगे। और यही वजह है कि वो लोग जो लॉन्च किए दोस्तों स्किल पास करके आने का, वो अब लागू हो चुका है। अगर आपको जाना है तो ये बहुत सारा स्टेज है जो आपको कंप्लीट करके जाना है, अन्यथा आपको वहां पर वीजा नहीं मिलने वाला है। और यही प्रोसेस यूरोप का हर एक कंट्री अपनाने वाले हैं। पता चल रहा है कि हर एक कंट्री चाहता है कि हमें भी इस तरह कोई रेस्ट्रिक्शंस लाना है जहां पर हमें स्किल्ड बंदा आ सके, जहां पर हमें सही बंदा मिल सके। और आपको भी इसके लिए अपने आप को रेडी कर लेना है दोस्तों। आप चाहे कोई भी कंट्री जाने का प्रयास कर रहे हो यूरोप में, आपको भी रेडी हो जाना है, नहीं तो आपको शायद ही वीजा मिल सकता है। हालांकि अभी कोई कंट्री ने ऑफिशियली अनाउंस नहीं किया है, लेकिन malta ने कर दिया है और ये शुरुआत भी हो चुका है। चलिए आपको बताता हूं इन डिटेल्स में, ठीक है। ध्यान से वीडियो को देखिएगा, समझ में आए तो ठीक है, ना समझ में आए तो वीडियो को दोबारा देखिएगा, और अगर आपके मन में कोई दुविधा, कोई क्वेश्चंस आता है स्किल पास के रिलेटेड, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको बताऊंगा कि आपको कौन सा स्टेप लेना है। तो चलिए आपको बताता हूं मैं कि क्या-क्या स्टेप्स है स्किल पास करने का। तो स्किल पास करने के लिए सबसे पहले आप एलिजिबल होना चाहिए with all the documents like your passport, your Europass, जो, जो भी है, ठीक है। जब आप जॉब अप्लाई करते हैं तो आपके पास होना चाहिए ऑफर लेटर। एक बार ऑफर लेटर आ गया, यानी कि कोई भी एम्प्लॉयर आपको सिलेक्ट कर लिया, सिलेक्ट करने के बाद आपको स्किल पास का जो मेथड है उसमें जाना है दोस्तों। स्किल पास का दो फेज हैं। पहले फेज में आप ऑनलाइन में जाना है। ऑनलाइन में एक वेबसाइट है, मैं उसका लिंक इन डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उस लिंक पर जा करके आपको क्या करना है, लॉगिन करना है। लॉगिन करते ही आपको कुछ फीस पे करना होगा दोस्तों। जैसे आप फीस पे करेंगे फिर दोबारा आपको पूछा जाएगा कि आप कौन सा डिपार्टमेंट का चयन करते हैं, कौन सा डिपार्टमेंट में आपको काम करना है। मसलन होटल में फ्रंट ऑफिस है, हाउसकीपिंग है, सर्विस है, फूड प्रोडक्शन है, इंजीनियरिंग है और बहुत सारे सपोर्टिंग डिपार्टमेंट्स हैं। तो इसमें क्या होगा, जो डिपार्टमेंट में आपको काम करना है उस डिपार्टमेंट को आपको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे आपने सिलेक्ट किया, सिलेक्ट करने के बाद फिर से आपको कुछ और फीस पे करना है एज पर योर डिपार्टमेंट। वो पे करने के बाद ही आपको नेक्स्ट फेज में लेकर के जाएगा। तो फेज वन में जैसे आपने पेमेंट क्लियर कर दिया, फिर आपको एक असेसमेंट होगा। आपका एजुकेशन क्या है, आपका पासपोर्ट नंबर क्या है, आपका एक्सपीरियंस क्या है, आपका इंग्लिश लेवल क्या है, ये सारा चीज़ें अगर ये आप पार कर लेते हैं फिर आपको ले जाएगा वो डिपार्टमेंट में। डिपार्टमेंट में जैसे जाते हैं दोस्तों तो सेकेंड मॉड्यूल्स में क्या होगा दोस्तों, आपको कुछ फेज में लिया जाएगा, phase one, phase two, phase three, या आप मॉड्यूल कह सकते हैं, ठीक है। आपको कुछ वीडियोस दिया जाएगा, एक एक मिनट का वीडियोस, जिसमें आपको पहले वीडियो देखना है। वीडियो देखने के बाद उसी वीडियो के रिलेटेड आपको क्वेश्चंस पूछा जाएगा। यानी कि ये काइंड ऑफ आईक्यू लेवल का टेस्ट होगा कि आपने क्या देखा और क्या आंसर दिया, ठीक है। जैसे कि आपको बताया गया कि भाई तेलंगाना का राजधानी हैदराबाद है, हैदराबाद में एक करोड़ लोग रहते हैं, एक एग्जांपल बता रहा हूं मैं आपको, ठीक है। तो जैसे ही आपको वो वीडियो देखना है फिर आपको क्वेश्चन आएगा कि तेलंगाना का कैपिटल सिटी कौन सा है, या भी हो सकता है कि तेलंगाना में कितना लोग निवास करते हैं, ठीक है। तो पहले आपने जो देखा है वीडियो में वही आपको आंसर करना है। लेकिन जब दोबारा जाके वीडियो देखेंगे तो कहीं ना कहीं आपका टाइम वेस्ट होगा, क्योंकि इसमें टाइम का भी लिमिटेशन रहेगा। व्हाट एग्जैक्टली विल हैपन मैं सेकंड वीडियो में बताऊंगा कि भाई कितना टाइम का फ्रेम रहेगा, कितना क्वेश्चन आएगा एक वीडियो के अंदर में। तो इस तरह का तीन जो मॉड्यूल है या तीन फेज कह सकते हैं आप, बारह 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 करीब के क्वेश्चन आएंगे, तो छत्तीस क्वेश्चन हो गया, ठीक है। तो छत्तीस वीडियोज आएंगे या क्वेश्चन पेपर आएंगे, मैं आपको लेटर बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में। तो ये सब आपको पहले से ध्यान रखना है। मतलब क्या है, आपको प्रैक्टिस करना है दोस्तों।
मेंटली आपको रेडी हो जाना है। इसमें जब आप पास हो जाएंगे तभी जाके आपको आपका सर्टिफिकेट इशू होगा। वो इशू होने के बाद वही सर्टिफिकेट्स को लेकर के आपको वीएफएस ग्लोबल में स्लॉट बुक करना है। जो स्लॉट बुक अब तक हो रहा था सिमिलरली वैसे ही होगा, लेकिन अब आपको आपके साथ में आपका जो स्किल पास को सर्टिफिकेट है वो लेके जाना पड़ेगा। इसके बगैर आप अपना वर्क परमिट सबमिशन नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं बीच में बता दूं, जैसे है आपका स्किल पास का जो भी प्रोसेस हो जाएगा, फिर वही स्किल प्रोसेस आपको आपका एम्प्लॉयर को देना होगा, ताकि आपका एम्प्लॉयर आपके लिए वर्क परमिट का अप्लाई करेगा। वर्क परमिट जैसे हो जाएगा, फिर आप वर्क परमिट और आपका स्किल्स का जो सर्टिफिकेट्स है ये दोनों को लेकर के वीएफएस ग्लोबल में जाना है। वीएफएस ग्लोबल में अब जा, जाते हैं तो वहां पर फिर दोबारा एक वीडियो कॉल इंटरव्यू होगा दोस्त। वीडियो कॉल इंटरव्यू में अगर पास होते हैं तभी जाके आपका वीजा स्टैंपिंग होगा। तो क्या सीखा आपने? पहले से अब बहुत ज़्यादा क्रिटिकल हो जाने वाला है। अब हर एक व्यक्ति जो हॉस्पिटैलिटी एंड टूरिज्म में काम करना चाहता था, जिसके पास होटल मैनेजमेंट का डिग्री या डिप्लोमा नहीं है, उनको जाना बहुत मुश्किल होने वाला है। जिसके पास होटल मैनेजमेंट डिग्री डिप्लोमा है और इंग्लिश सही नहीं है तो भी नहीं जा सकता है। पहले मुझे याद है, पहले लोग पूछा करते थे क्या malta जाने के आईएलटीएस जरूरी है क्या सर? तो नहीं था, लेकिन अब उससे भी ज़्यादा क्रिटिकल लग रहा है मेरे को। लोग पास कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे इसका गारंटी नहीं है, क्योंकि बहुत ज़्यादा इसमें क्वेश्चंस आने वाले हैं। तीन फेज का है, दो मॉड्यूल्स है। लेकिन मैं आशा करता हूं कि हर एक व्यक्ति जिसका सपना हो malta जाकर काम करने का, उनका सपना पूरा हो। आपको मेहनत करना जरूरी है, अब आपको इंग्लिश सीखना जरूरी है, अभी आपको हर एक क्वेश्चन आंसर कैसे देना है वो सीखना जरूरी है, तभी जाके आप ये जो प्रोसेस है इसमें पास कर सकते हैं। लेकिन अच्छी बात यह है कि भाई अब जो है प्रोफेशनल लोग ही जा पाएंगे, हर एक व्यक्ति malta नहीं जा पाएगा। और सिमिलर प्रोसेस हर एक यूरोपियन कंट्री अपनाना चाहता है, लेकिन ये थोड़ा लंबा प्रोसेस है, इसलिए थोड़ा कम कंट्री जो हिचकिचा भी रहे, लेकिन हाँ करने वाले हैं दोस्तों। तो आप लोगों को जिसको भी जाना है European country, this is the right time to apply, ठीक है। अभी जा सकते हैं, बाद में अगर सोचेंगे कि हम दो साल के बाद देख लेंगे, तब तक बहुत देर हो जाएगा, ठीक है, आप जा नहीं पाइएगा। एक बात तो बता दूं, यहाँ पर एग्जाम्पल समझ में आएगा आपको। एक खीला जो स्क्रू कहते हैं ना, स्क्रू अगर रोड में अगर पड़ा रहता है तो कोई मोल नहीं है दोस्तों। इनफैक्ट लोग उसको फेंक देते हैं कि कहीं कोई गाड़ी को पंचर ना कर दे, लेकिन वही स्क्रू जब आप उसको उसका शोरूम या दुकान में रख देंगे तो वो दो रुपये में बिकता है, सही है कि नहीं? लेकिन जब रोड पे रहेगा उसका कोई वैल्यू नहीं है। तो क्या करना है, आपको अपना वैल्यू बढ़ाना है दोस्तों। आपको रोड पे नहीं रहना है, आपको प्लेटफॉर्म पे आना है। प्लेटफॉर्म पे आएंगे तभी जाके आपका वैल्यू बढ़ेगा, ये बात याद रखना, अन्यथा आपका वैल्यू कहीं नहीं मिलने वाला है, ठीक है। आपको लोग ऐसे ही फेंकते जाएंगे, समझ गए मेरी बात?
आपको नहीं बोल रहा हूं मैं, एग्जाम्पल दिया मैंने, ठीक है। अगर आप समझ में आया होगा तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। Thank you so much for watching. और इसी तरह इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आप तक पहुंच सके और आप उसका फायदा उठा सकें। आज के लिए बस इतना ही। मैं अशोक कुमार साहू करियर कोच आपसे विदा लेता हूं आज के इस वीडियो से। मिलते हैं कल एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप रखें अपना ख्याल और मुझे दे इजाजत। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।